नमस्कार साथियों, मैं हूं डॉक्टर आनंद भारद्वाज, आपका जाना पहचाना Vastu Consultant. आज हम बात कर रहे हैं उस पहलू पर जिसका कंसर्न है हमारी प्रॉस्पेरिटी से, हमारी समृद्धि से। साथियों, ये कहा जाता है कि जहाँ गंदगी होती है, जहाँ पर व्यवस्था नहीं होती, जहाँ पर सब चीज़ें अस्त व्यस्त पड़ी होती हैं और वहाँ पर लक्ष्मी कभी नहीं आया करती। जी हाँ, वहाँ पर जो है ये जो हमारे डीटीज़ हैं, हमारे जो देवी देवता हैं, हमारे जो भगवान हैं, वहाँ कैसे आएंगे जहाँ पर हमने गंदगी फैला रखी हो। साथियों, ऐसा नहीं कि हम जो है कुछ चीज़ों के बिना जी लेंगे। कुछ चीज़ें हमारे लाइफ का जो है अभिन्न अंग हैं, जैसे जूते हैं, झाड़ू है, डस्टबिन, पोछा है ना, और कबाड़ी को बेचने का सामान होता है। बहुत बार पुराने अखबार रद्दियाँ होती हैं, ये हमारे जीवन का हिस्सा हैं। तो इनके बारे में भी जैसे Vastu क्या करता है, Vastu ये जीने का तरीका बताता है, एक व्यवस्था बताता है, हर चीज़ के लिए एक निश्चित स्थान और हर चीज़ अपने स्थान पर, जिसे हम कहते हैं आईएसओ, ये उसी तरह से उसी रूल के ऊपर फॉलो करता है। तो ये सब चीज़ें कहाँ पर होनी चाहिए? जहाँ पर कि आपके घर में कोई भी नेगेटिविटी पैदा ना हो। आप देख रहे हैं आज मैंने लिखा है बोर्ड पर कहाँ रखें जूते, झाड़ू, डस्टबिन और बेकार सामान जो कबाड़ी को बेचना होता है। अगर जानना चाहते हैं डिटेल में, क्योंकि इस पर भी मेरे पास बहुत सारे सवाल आते हैं, जितने भी मेरे पास रिव्यूज़ आते हैं, क्वेश्चन आते हैं, क्वेरी आती है मेरे पास, तो लोग बहुत सारे सवाल इस पर भी करते रहते हैं कि सर इसके बारे में कुछ बताइए। वैसे तो वीडियो इस पर पहले भी मैंने बहुत डाली हैं, पर आज इस पर विस्तार से चर्चा करने वाला हूं। अगर जाना चाहते हैं तो चलिए मेरे साथ इस वीडियो पर आखिर तक।
अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त सेलिब्रिटी Vastu Consultant, वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया डॉक्टर आनंद भारद्वाज।
साथियों, आज हम चर्चा कर रहे हैं जूते, झाड़ू, डस्टबिन और कबाड़ी को बेचने का बेकार सामान घर में कहाँ रखा जाए। जब हम कहते हैं ये सामान होना नहीं चाहिए, लेकिन होता तो है ना, सबके घर में होता है, मेरे घर में भी है। लेकिन इनके लिए एक व्यवस्था होती है कहाँ पर रखा जाए जहाँ पर कि आपके घर में कोई भी नेगेटिविटी प्रवेश ना कर पाए, क्योंकि ये सब चीज़ें क्या करती हैं, ये सब के सब चीज़ें नेगेटिविटी क्रिएट करती हैं। लेकिन Vastu में दो तरह की दिशाएं होती हैं, एक उच्च दिशाएं होती हैं और नीच दिशाएं होती हैं। जो निम्न दिशाएं होती हैं जैसे दक्षिण और पश्चिम, वो स्थान होता है इनके लिए। आइए चर्चा करते हैं इनके बारे में कि इनका स्थान कहाँ पर हो। ये कौन-कौन सी चीज़ें हैं साथियों, आप देखेंगे, ये देखिए बहुत सारी आइटम हमारे घर में होती है, सफाई से संबंधित होती है। जूता झाड़ू होता है, डस्टबिन हमारे पास में होता है, जूते शूज़ अपना कूड़ा उठाने का हमारे पास सामान होता है, ग्लव्स होते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि हमें अपने घर में रखनी होती हैं। इनके बिना हमारा जीना संभव नहीं है।
अब इसमें जो सबसे पहली चीज़ आती है हमारे घर में, जिसके बारे में सवाल भी लोग बहुत बार कहते हैं, मुझसे पूछते रहते हैं कि सर शूज़ कहाँ पे रखें, शूज़ के लिए भी कोई स्थान होता है? जी हाँ, होता है, शूज़ के लिए भी स्थान होता है। कहीं कहीं पर जो है बहुत सारे शूज़ रखे जाते हैं, इकट्ठे रखे जाते हैं घर के अंदर। आप देख रहे हैं ये जो है ना, ये पूरा का पूरा ये कहीं पर shoe rack किसी ने रखा हुआ है, यूज़ किया हुआ है। अब इनके लिए भी तो कोई दिशा होनी चाहिए ना। इसकी भी दिशा होती है साथियों। इसकी दिशा क्या होती है आप नोट करेंगे कि ये कोई भी जूते झाड़ू सबके लिए एक ही सिद्धांत है। पहले तो एक छोटा सा आपको पॉइंट बता दूं, किचन में डस्टबिन कहाँ रखना चाहिए, इस पर भी सवाल आते हैं। किचन के अंदर जो डस्टबिन रखते हैं, ईशान कोण छोड़ दो, सिर्फ ईशान कोण छोड़ दो, नॉर्थ ईस्ट को छोड़कर इसे कहीं भी रखो, हर दिशा कंफर्टेबल होती है किसी भी किचन के अंदर जो हम डस्टबिन रखते हैं उसके लिए। पर उस डस्टबिन का एक नियम और भी है, डस्टबिन हमेशा साफ रहना चाहिए, उसमें कोई न्यूज़पेपर को बिछा लें, उसमें कागज़ बिछा लें, ताकि वहाँ पे जो है इसकी जो गंदगी है उसके ऊपर ना चिपके। दूसरी बात, उसको डेली साफ करना, खाली करना ज़रूरी है। चाहे अपने आप जैसे भी उसका निस्तारण करते हैं, कूड़े का कूड़े उठाने वाले आते हैं या सरकारी गाड़ी आती है, जैसे भी आप करते हैं उसको जो है डेली खाली करना ज़रूरी है। और जो किचन का डस्टबिन होता है उस महागंदी कैटेगरी का नहीं होता, जैसे कि हम टॉयलेट की बात करते हैं, किसी ऐसी चीज़ की झाड़ू की बात करते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें जो है आमतौर पे जो खाने का सामान होता है उसके जो रेजिड्यूज होते हैं वहाँ रखे जाते हैं, इसके अंदर छिलके उसमें होते हैं बहुत बार सब्जियों के, और जो बचा हुआ चीज़ें होती हैं डाल जाती हैं। पर फिर भी ईशान को छोड़ के कहीं भी रखें। सबसे अच्छी दिशा हमसे पूछेंगे भारद्वाज जी, सबसे अच्छी दिशा, सबसे अच्छी दिशा किसी भी किचन के अंदर होती है नॉर्थ वेस्ट या होती है साउथ ईस्ट, दोनों दिशाएं बहुत अच्छी होती हैं। अब ये डिपेंड करता है कि आपकी किचन किस दिशा में बनी हुई है। अगर आपकी जो है साउथ ईस्ट में बनी हुई है तो बहुत संभावना है कि आपका जो डस्टबिन है वो नॉर्थ वेस्ट में आराम से आ सकता है, वेस्ट में भी रख सकते हैं आराम से। पश्चिम दिशा शनि की होती है, नॉर्थ वेस्ट जो है वायु कोण होता है। जैसे पूरे घर के अंदर हम टॉयलेट बनाते हैं नॉर्थ वेस्ट में, वेस्ट में और साउथ के मिडल में, उसी तरह से हम जो है डस्टबिन को भी रख सकते हैं अपने किचन में। तो किचन का डस्टबिन की बात हुई। उसके बाद आइए शूज़ कहाँ पर रखेंगे। शूज़ के लिए भी बिल्कुल स्थान वही होता है साथियों। वास्तु जो है ये मैक्रो टू माइक्रो चलता है। पहले हम पूरे प्लॉट का वास्तु करते हैं, प्लॉट के बाद घर का वास्तु करते हैं, बिल्डिंग का वास्तु करते हैं, इंडिविजुअल कमरे का वास्तु करते हैं। तो ये जो शूज़ आपने रखने हैं, दो तरह के जूते होते हैं। ऐसे तो एक ऐसे होते हैं जिनको हमें रूटीन में यूज़ करना होता है, रोज़ यूज़ करते हैं हम लोग। जो रूटीन में यूज़ करते हैं हमारे, वो डेफिनेटली हमारे घर के बाहर होंगे। आमतौर पे बहुत से ऐसे परिवार, बहुत सारी ऐसी कल्चर होती है, मारवाड़ी कल्चर भी होती है हमारे, और भी बहुत सारी कल्चर होती है, साउथ इंडिया होता है, मध्य प्रदेश में भी, जहाँ पर कि जूते को कभी भी घर में नहीं लाया जाता। घर के जो है आमतौर पे घर में या तो नंगे पैर घूमते हैं या फिर वहाँ पर चप्पलें दूसरी पहन लेते हैं। तो जब बाहर जो शूज़ रखे जाएंगे आपके, आपका द्वार कहीं पर भी हो, अगर आपका द्वार नॉर्थ फेसिंग है या आपका द्वार जो है ईस्ट फेसिंग है, नॉर्थ साउथ कोई भी फेसिंग होगा, तो उस दरवाजे के, पर्टिकुलर दरवाजे के, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर आपका कहीं पर एक भवन बना हुआ है, आपका कहीं मकान बना हुआ है, मान लेता हूँ अगर यहाँ पे उत्तर आ गया तो यहाँ दक्षिण आ जाएगा, इधर पश्चिम आ जाएगा, इधर हमारा पूर्व दिशा हो जाएगी। तो अब जहाँ भी आपका रास्ता बना हुआ है, मान लें यहाँ पर जो आपका खुला आंगन बना हुआ है, तो जो हमारे शूज़ हैं, शूज़ को रखने की जो सबसे अच्छी दिशा होगी वो साथियों ये पूरी दिशा कंफर्टेबल होती है शूज़ के लिए, झाड़ू के लिए, पोछे के लिए, जो वाइपर होता है हमारे पास उसके लिए, किसी भी सफाई की चीज़ को रखने के लिए। अगर यहाँ पे संभव ना हो, हो सकता है कि आपका घर जो है उसकी फेसिंग ये ना हो, आपके घर की फेसिंग हो सकता है कि आपका घर जो है वो आपका साउथ फेसिंग हो। अगर साउथ फेसिंग आपका घर होगा तो डेफिनेटली फिर आपके जो है जितना भी ये सामान होगा ये सब का सब आराम से आप साउथ ईस्ट में रख सकते हैं, कोई समस्या नहीं होगी। साउथ वेस्ट भी चलता है, पर वहाँ पर क्या होता है कि वहाँ पर हमारा मास्टर बेडरूम बना होता है, तो साउथ वेस्ट में ना रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये जगह वैसे बुरी नहीं होती, इसमें कोई समस्या नहीं होती। अब आता है इसके बाद में पोछा और झाड़ू। साथियों झाड़ू को जब भी आप रखते हैं तो ये ध्यान करना कि झाड़ू को हमेशा लिटा के रखना चाहिए, झाड़ू को कभी भी खड़ा नहीं रखना चाहिए। जैसे झाड़ू कहीं पर आपने रखनी है तो आप कोशिश करें, प्रयास करें कि झाड़ू जो है आपकी ऐसे लेटी हुई हो, ऐसे लेटी हुई है, इसे कभी खड़ा नहीं करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए कि जिसमें इसकी सीखें ऊपर हों और नीचे इसके पकड़ने का हो, ऐसा कभी भी ना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि ये जो है झाड़ू की एक गलत स्थिति होती है। हाँ, इसको उल्टा रख सकते हैं हम, अगर हम चाहें इसको कि ऐसे ना रखें, अगर हम चाहें झाड़ू को ऐसा रख सकते हैं आराम से, जिसमें कि इसकी जो मुठिया होती है, पकड़ने का स्थान होता है, वो ऊपर हो, तो ये भी स्थिति अच्छी होती है। और साथियों अगर जो है आपका जो शूज़, आपका घर जो भी फेसिंग बनता है, अगर आपको बाहर जूते उतारने हैं तो आप कोशिश करें कि आप जो है उन शूज़ को अपने घर में किसी किसी भी ऐसे शू, जैसे शू रैक दिखाया ना हमने आपको, ऐसे किसी भी शू रैक में अगर आप रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्यों? क्योंकि जो जूते होते हैं ना, इनका जो है इनके दर्शन करें, जूता, झाड़ू, डस्टबिन, ये जितना छुपा रहे, जितना लेटा रहे, जितना दरवाजे के पीछे रहे और रैक में रहे, उतना ज़्यादा अच्छा रहता है। अभी आपको दिखाते हैं हम कि अगर हमारे पास में एक घर है हमारा, ये मान लिया उत्तर आता है, या फिर हम ये एक और कंडीशन लेते हैं, उत्तर यहाँ पर आ गया तो हमारा जो है पश्चिम यहाँ पर आ जाएगा, उत्तर पश्चिम हो गया हमारा। <clears throat> अगर दिशा घूमी है तो साउथ यहाँ पर आ जाएगा, ईस्ट यहाँ पर आ जाएगा। इस कंडीशन में जो हमारे शूज़ हैं वो सबके सब यहाँ रखे जाएंगे। और यहाँ पर भी जो है अगर हमारा एंट्रेंस बना हुआ है, अगर घर में अंदर आने का एंट्रेंस बना है तो इसको आपने हमेशा छुपा के रखना है। यानी जो shoe rack आपका बनता है वो कुछ ऐसा हो कि जैसे बॉक्स होता है, बॉक्स में आप इसको जो है छुपा के रखें, खोलने वाला हो, बंद करने वाला हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। झाड़ू झाड़ू को लुटा के लिटा के रखें वहाँ पर, और ये जो चीज़ें सबके सब जितनी छुपा, कबाड़ी को जो बेचने का सामान होता है उसको आप, उसको भी आप चाहें तो जितनी जल्दी वहाँ से उसको डिस्पोज आप करें। जैसे आप, आपके घर में डेली अखबार आता है, रद्दी आती है आपके घर में बहुत बार, उनको जो डिस्पोज ऑफ करना उसको भी समय समय पर जल्दी से जल्दी करते रहना। ये कोशिश ना करें कि बड़ा ढेर इकट्ठा कर लें, उसको उसके बाद में करें। बहुत से लोगों की आदत होती है घर में पुराना सामान, टूटे फूटे सामान को रखने की, ये सोचते हैं कि पता नहीं कभी कहीं काम आ जाएगा, लेकिन पूरी ज़िंदगी काम में नहीं आता। ये आदत को आपको बदलना पड़ेगा, इससे बहुत ज़बरदस्त घर में नेगेटिविटी आती है। और बहाने मत ढूंढो कि देखो ये छोटा सा कील है, ये छोटा सा लकड़ी का पीस है, अभी कभी काम आ जाएगा। बहाने मत ढूंढो उसको रखने के। जब आपको चाहिए होगा तब लेना, उतना ही लेना जितना चाहिए होगा, उस साइज़ का लेना जिस साइज़ का आपको लेना है। अगर आप हिसाब लगाएंगे तो पूरे जीवन में ये छोटे मोटे कूड़े कचड़े से आप अगर बचाना चाहेंगे तो 100, 200, 500 रुपये से ज़्यादा नहीं बचा पाएंगे आप। हाँ, कचरा इकट्ठा बहुत कर लेंगे जिससे घर में आएगी बीमारी, नेस्ती आएगी, सुस्ती आएगी, सोते रहेंगे देर तक पड़े बच्चे वहाँ पर। तो अपने घर को आप बनाएं व्यवस्थित और घर में इकट्ठी करें पॉजिटिव एनर्जी, जिससे कि आपको मिले बहुत अच्छा सुख और जीवन में हमेशा आगे बढ़ते चले जाएं। साथियों, ये टॉपिक बहुत असेंशियल था, बड़ा अर्जेंट था, जिसके बारे में आपने मुझसे बहुत सारे सवाल किए थे और मुझे लगता है कि आज आपके हर सवाल का जवाब मैं दे पाया विज्ञान से और साथ में आपको समझा पाया इसके पीछे लॉजिक क्या होता है। अगला वीडियो फिर से आपसे करूँगा, मैं साझा करूँगा। अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा और आपको लगा कि हाँ मैंने आपके दिल को छू लिया है, तो सच में इसको जो है आप लाइक करना मत भूलना और साथ में शेयर भी करना अपने सोशल मीडिया पर। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात करता हूँ, एक नया टॉपिक लेकर आऊँगा जो कि आपके मन में बहुत दिन से घूम रहा है। और साथ ही जैसे लोग मुझसे कहते भी हैं कि सर आप हमारे दिल की बात कैसे जान लेते हैं, जो चीज़ आपके माइंड में घूम रही होती है वही मैं शेयर करता हूँ। और ये जो है मेरे लिए बहुत गर्व की बात होती है कि आप तारीफ़ करते हैं और साथ में लाइक, जैसे मेरा वीडियो अपलोड होता है उसके बाद लाइक की भरमार लग जाती है, वहाँ पर एक के बाद एक 50, 100, 200, 400, 500 लाइन लग जाती है। साथ में ये मेरे लिए बहुत बड़ा अवार्ड है, रिवार्ड भी है और साथ में एक प्रतीक है कि आप मुझे कितना प्यार करते हैं। अगले वीडियो में फिर से मुलाकात करता हूँ, तब तक के लिए दें आप मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, thank you and take care.